Hi, my name is Priti and welcome to my channel Jazba. यहाँ मेरे चैनल Jazba पे आपको मिलेगा हेल्थ tips, इंस्पिरेशंस और लाइफस्टाइल से जुड़ी कुछ बातें। आज मैं बात करूँगी इंस्टेंटली Energy Giving Food के बारे में। यस, ऐसे फूड जिसे खा कर के आपको energy मिलेगी, जिसे खा कर के आप पूरे दिन एक्टिव रह सकती हैं। क्या है वो फूड, इसके बारे में बात करते हैं। कुछ दिनों में तीज आ रहा है, करवाचौथ आ रहा है, जिसमें हमें पूरे दिन फास्ट रखना है। तो ऐसे में हम ऐसा क्या खाएं जिससे कि हमारे अंदर energy बनी रहे और हम इस फास्ट को अच्छे से कर सकें। तो हम वो कौन-कौन से फूड हैं जिसे हमें खाने चाहिए, इसके बारे में बात करती हूँ। पहली चीज़ पहली चीज़ ये है कि हमें ढेर सारा पानी पीना है। यस, हमें मॉर्निंग में उठ करके जब हमारा फास्ट हम स्टार्ट करने वाले हैं उससे पहले एज ए सरगी हम कुछ खाते हैं, इसके लिए हम मॉर्निंग में उठते हैं अराउंड फोर ओ क्लॉक के, तो उस टाइम हमें उठ करके ढेर सारा पानी लेना है। यस, ताकि हमारे अंदर पानी की कमी ना हो सके और हम वीक फील ना कर सकें। पानी की कमी ना हो इसलिए हम ढेर सारा जितना पानी हम पी सकते हैं हमें ज़रूर से ज़रूर पीना है। बॉडी को नेचुरल शुगर की रिक्वायरमेंट होती है, तो हमें कुछ ऐसा लेना है जिससे हमारी बॉडी में नेचुरल शुगर जाए। नेचुरल शुगर कहाँ से मिलता है? नेचुरल शुगर मिलता है फ्रूट्स से। तो फ्रूट्स में आप ले सकते हैं एप्पल, आप ले सकते हैं बनाना, आप ले सकते हैं एवोकाडो। इन सारी चीज़ों में होता है विटामिन बी और इसमें होता है मैग्नीशियम, पोटेशियम, जो कि हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। तो अगर आप ये सारे फ्रूट्स ले करके अपने दिन की शुरुआत करेंगे या फिर अपने आप फास्ट की स्टार्टिंग करेंगे तो आप Energetic रहेंगी, आपको हेडेक नहीं होगा, आपको वीकनेस नहीं होगी। आप फ्रूट्स तो लीजिए, इसके अलावा आप ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कीजिए। यस, ड्राई फ्रूट्स में बहुत ज़्यादा प्रोटीन होता है, बहुत ज़्यादा कैल्शियम होता है, तो ये भी हमारी बॉडी को स्ट्रॉन्ग बना के रखेगा पूरे दिन। तो इसलिए आप कुछ ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कीजिए, आप कुछ ड्राई फ्रूट्स खाइए। आप आलमंड्स को खा सकती हैं, आप आलमंड्स का हलवा बना के खा सकती हैं, आप आलमंड्स का खीर बना के खा सकती हैं। अगर आप इसको खाएंगी तो इससे आप पूरे दिन आपको भूख नहीं लगेगी और आपको पता ही नहीं चलेगा कि आपका फास्ट कैसे निकल गया। इसके अलावा आप स्वीट पोटैटो खा सकती हैं, आप ओट्स खा सकती हैं, आप सोयाबीन खा सकती हैं। ओट्स में प्रोटीन और फाइबर बहुत ज़्यादा पाया जाता है, तो अगर आप ओट्स खाती हैं तो आप उसमें थोड़ा सा शुगर ऐड कर लीजिए, थोड़ा सा आप उसमें मिल्क ऐड कर लीजिए, इससे आपका टेस्ट अच्छा हो जाएगा और आपसे वो खाया भी जाएगा, आपको वो मॉर्निंग में अच्छा भी लगेगा और इससे आप पूरे दिन Energetic रहेंगी। पोटैटो में विटामिन सी होता है, आयरन होता है, मैग्नीशियम होता है, तो ये भी आपकी energy को बूस्ट करेगा। मिलती हूँ अगले vedio में, तब तक मेरे vedio को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड शेयर कीजिए। हेल्दी रहिए एंड Energetic रहिए।